हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यूपीएसएससी की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जो कि फ्रेंड्स जारी की गई है pre LBT test means PET 2022 के लिए। इसका ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो फॉर्म है वो आपके 28 जून 2022 से 27 जुलाई 2022 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं और जो मॉडिफिकेशन है वो आप 28 छः से 3 आठ 2022 तक आप कर पाएंगे। अप्लाई करने से पहले नोटिफिकेशन को ध्यान से चेक ज़रूर करें। ऑल इंडिया कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स बात करेंगे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग Lucknow means UPSSSC PET 2022 online form apply process के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपको नीचे जो एग्जामिनेशन नोटिफिकेशन है इसमें आपको आना है। यहाँ पर आपको एक अप्लाई का ऑप्शन मिलता है, आप इस लिंक पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आप क्वालिफिकेशन चेक करना चाहें तो क्वालिफिकेशन का ऑप्शन आपको मिल जाता है। हाई स्कूल यहाँ पर मैंडेटरी है और इंटरमीडिएट अगर आपके पास है तो आप यहाँ पर आप उसे ऑप्शन में दे सकते हैं। बैचलर डिग्री है, पीजी डिग्री है या फिर आपने टेरिटोरियल आर्मी में काम किया है, एनसीसी बी सर्टिफिकेट है, तो ये फ्रेंड्स इसकी मैंडेटरी क्वालिफिकेशन नहीं है, डिजायबल है। हाई स्कूल यहाँ पर मैंडेटरी आपका रहेगा। अब इसके लिए फ्रेंड्स जब आप यहाँ पर डिटेल्स को चेक कर लेते हैं, इसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन मिलता है, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर दो ऑप्शंस आपके सामने आते हैं। सबसे पहले पूछा जाएगा फ्रेंड्स आपने कभी भी पहले कभी आवेदन किया हुआ है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं और यहाँ से प्रोसीड कर सकते हैं। और उसके बाद आप यहाँ से इसे डिक्लेयर करेंगे। डिक्लेयर करने के बाद फ्रेंड्स आप इसे एक्सेप्ट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका ओल्ड रजिस्ट्रेशन नंबर आपको देना है और प्रोसीड कर देना है। अगर फ्रेंड्स आप मान लीजिए पहले से रजिस्टर नहीं है और पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, उस कंडीशन में फ्रेंड्स आपको सेम प्रोसेस यहाँ पर फॉलो करनी है। यहाँ पर आपको नो करना होगा और उसके बाद आपको प्रोसीड करना होगा, जिससे आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ बेसिक जानकारी आपको फिल करनी होगी। सबसे पहले फ्रेंड्स आप यहाँ पर एंटर करेंगे कैंडिडेट का नाम, तो आपको यहाँ पर नाम एंटर करना है। इसके बाद आपको देना है फ्रेंड्स आपका यहाँ पर फादर नेम और इसके बाद आपको देना है यहाँ पर मदर नेम। ये देने के बाद फ्रेंड्स एक ऑप्शन आता है डोमिसाइल का। अगर देखिए आप यूपी निवासी नहीं हैं, आप सिंपली नो कर सकते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो भी होम स्टेट है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, होम डिस्ट्रिक्ट आपका सेलेक्ट कर सकते हैं। कैटेगरी फ्रेंड्स ओनली जनरल आपकी रहेगी क्योंकि आपको कोई भी रिजर्वेशन नहीं मिलता। इसके बाद की डिटेल्स आप सेम फिल कर पाएंगे। अगर आप डोमिसाइल आपका यूपी है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। और उसके बाद आपसे पूछा जाएगा डिपेंडेंट है आप यूपी फ्रीडम फाइटर के, आप यस या नो कर सकते हैं। एक्स आर्मी पर्सन है तो यस या नो कर सकते हैं। हैंडीकैम्प है यूपी के तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। स्किल प्लेयर है यूपी के तो आप यस या नो कर सकते हैं। इसके बाद आपका होम स्टेट उत्तर प्रदेश रहेगा। डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपकी category general, SC, ST, ओबीसी जो भी है वो आप सेलेक्ट कर पाएंगे। तो ये फ्रेंड्स दोनों ही क्राइटेरिया आप चेक कर सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो डेट मंथ एंड ईयर अब आपको यहाँ पर एंटर करना है। आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ एंटर करेंगे। जेंडर यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर आपको फिल करना होगा। आपकी मेल आईडी आपको यहाँ पर देनी होगी, तो आपकी जो भी मेल आईडी है वो फ्रेंड्स आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर पूछा जाएगा आर यू मैरिड, अगर आप मैरिड हैं तो यस कर सकते हैं, नहीं तो नो करेंगे। एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स में फ्रेंड्स आप एम्प्लॉई हैं उत्तर प्रदेश के या एक्स एम्प्लॉई हैं यूपी के, या आपने कभी भी एम्प्लॉयमेंट नहीं की है उत्तर प्रदेश में, आप नेवर एम्प्लॉयमेंट कर सकते हैं। अगर आप एज में रिलैक्सेशन चाहते हैं तो यस कर सकते हैं, क्यों चाहते हैं वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, नहीं चाहते हैं तो आप नो कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर है क्वालिफिकेशन। सबसे पहले है हाई स्कूल, आपके जो भी बोर्ड का नाम है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। बोर्ड का नाम नहीं मिलता है तो आप अदर सेलेक्ट कर लेंगे, तो आपके अकॉर्डिंग आपको बोर्ड का नाम सेलेक्ट करना है। पासिंग ईयर आपका क्या है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। आपका रोल नंबर आपको देना है। इसके बाद आपको परसेंटेज सिस्टम है तो परसेंटेज में आपके नंबर्स दीजिए। अगर आपका ग्रेड सिस्टम है तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर परसेंटेज को कन्वर्ट कर कर मेंशन करना होगा। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका यहाँ पर सिस्टम है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। ये फ्रेंड्स यहाँ पर एंटर करने के बाद अगर आपने कंप्लीट की हुई है इंटरमीडिएट भी तो आप यहाँ पर टिक कर सकते हैं और इसके बाद इंटरमीडिएट का भी बोर्ड का नाम सेलेक्ट कर सकते हैं और सेम आपका यहाँ पर पासिंग ईयर क्या है और इसके बाद फ्रेंड्स आपका रोल नंबर क्या है, इसके बाद आपका परसेंटेज सिस्टम है, ग्रेड सिस्टम है, वो आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। ये फ्रेंड्स आप अपने अकॉर्डिंग एंटर कर सकते हैं। नीचे आएगा आपका यहाँ पर एडिशनल क्वालिफिकेशन। अब एडिशनल में देखिए बैचलर डिग्री अगर आपके पास है, पीजी डिग्री आपके पास है तो आप यहाँ पर नो या यस कर सकते हैं। अगर है तो आप यस कर दीजिए। अपनी यूनिवर्सिटी का नाम, ईयर ऑफ पासिंग, आपका रोल नंबर और इसके अलावा आपका जो सर्टिफिकेट है, मार्कशीट है वो कब इशू हुआ है, इशू डेट, और आपका यहाँ पर देखिए परसेंटेज सिस्टम है, ग्रेड सिस्टम है, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप सिंपली नो भी कर देंगे और उसके बाद यहाँ से इस कैप्चा कोड को फिल करने के बाद आप यहाँ से इसे सबमिट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो रजिस्ट्रेशन पेज है उसमें आपको डाटा को वेरीफाई करना है, डाटा को चेक करना है और उसके बाद फ्रेंड्स आप क्लिक करेंगे फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करने के लिए। तो यहाँ पर आने के बाद फ्रेंड्स देखिए फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर आपको अपलोड करने होंगे। साइज आपको यहाँ पर दिया गया है, फोटो इमेज 50 केबी और सिग्नेचर साइज जो है 30 केबी से कम आपको रखना है। गाइडलाइन आपको यहाँ दी गई है अपलोड फोटोग्राफ विद सिग्नेचर का, आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ देख रहे होंगे इमेजेस एंड सिग्नेचर का आपको यहाँ फॉर्मेट दिया गया है, तो आप यहाँ देख सकते हैं इंग्लिश एंड हिंदी दोनों ही लैंग्वेज में आपको आपका जो सिग्नेचर है वो आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो सिग्नेचर आप ध्यान रखिएगा और यहाँ पर आपको फोटो अपलोड करनी है, यहाँ पर सिग्नेचर अपलोड करना है। और देखिए गाइडलाइन आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, जो भी आपको यहाँ पर सैंपल दिया गया है इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही आप अपना सिग्नेचर करेंगे और उसके बाद यहाँ पर अपलोड कर देंगे। साइज आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं।
तो अभी फ्रेंड्स मैंने देखिए जो सैंपल है वो आपके सामने यहाँ पर अपलोड कर दिया है, बाकी आप सैंपल यहाँ पर भी चेक कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ से आप कंटिन्यू कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अब आपको डिक्लेयर करना होगा। डाटा को डिक्लेयर करने के बाद आपको जो भी डिटेल्स आपने यहाँ पर फिल की हैं वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपसे कुछ डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं जिसमें आपका यहाँ पर एज प्रूफ है, जिसमें आपके सर्टिफिकेट ऑफ मैट्रिकुलेशन आपको यहाँ पर देना होगा। ये ऑप्शनल है, आप देना चाहें दे सकते हैं। Caste certificate S C S T O B C का है, ये भी आपका ऑप्शनल है। जिसने ये इशू किया है आपको उसकी जानकारी देनी है। इशू डेट क्या है, सर्टिफिकेट नंबर क्या है और उससे आप यहाँ पर अपडेट कर सकते हैं। ऐसे ही कास्ट सर्टिफिकेट किसने ये इशू किया है, तो जो भी आपके सर्टिफिकेट पर मेंशन होगा एसडीएम, तहसीलदार और ये इशू डेट क्या है और आपका सर्टिफिकेट नंबर क्या है वो आप यहाँ दे सकते हैं। अगर आपने जो आपके टाइटल आर्मी होती है या एनसीसी का सर्टिफिकेट है बी का, तो आप यहाँ पर उसे जस्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे नन ही रहने दें। इसके बाद फ्रेंड्स आपका ये है आपका एड्रेस सेक्शन। तो एड्रेस सेक्शन आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर फिल करेंगे और यहाँ पर देखिए दो तरह के एड्रेस होते हैं, परमानेंट एड्रेस होता है, एक आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस होता है। परमानेंट एड्रेस वो है जहाँ के आपके डॉक्यूमेंट्स हैं और यहाँ पर जो कॉरेस्पॉन्डेंस है, मेलिंग एड्रेस है, ये है आपका प्रेजेंट एड्रेस जहाँ पर आप प्रेजेंट में रहते हैं। अब या तो ये सेम हो सकता है या फिर ये अलग अलग भी हो सकता है। तो आप यहाँ पर सेम पर क्लिक कर सकते हैं, दोनों सेम है, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री भी कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर स्टेट का नाम देखने को मिलता है, हाउस नंबर, स्ट्रीट, आपका डिस्ट्रिक्ट नेम, पिन कोड ये आप फिल करेंगे। नाम केयर ऑफ में आप यहाँ पर अपने फादर का नाम दे सकते हैं और उसके बाद फ्रेंड्स अपने एड्रेस की आप एंट्री यहाँ पर कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो डिक्लेरेशन है वो आपको यहाँ पर करना होगा और उसके बाद आप यहाँ से डिक्लेयर करेंगे और उसके बाद यहाँ से प्रीव्यू चेक करेंगे। प्रीव्यू चेक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए सबमिट का एक ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ से फॉर्म को फाइनल सबमिट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको पेमेंट करना है तो क्लिक here to पे वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे पेमेंट करने के लिए और उसके बाद यहाँ से अगर आप कोई चेंजेस करना चाहें तो आप चेंजेस कर सकते हैं, नहीं करना चाहें तो आप नो कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको प्रोसीड करना है पेमेंट करने के लिए, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ से ओके करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको पेमेंट गेटवे सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद अपने पेमेंट गेटवे पर आप जा सकते हैं पेमेंट करने के लिए। यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाते हैं, आप या तो नेट बैंकिंग यूज़ कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पर कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं या फिर आप यूपीआई से पेमेंट कर सकते हैं। आप कोई भी ऑप्शन को चूज़ कर सकते हैं। एसबीआई का आपके पास डेबिट कार्ड है या किसी भी बैंक का डेबिट कार्ड है, आप उस ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स आप उस डाटा को यहाँ से कंफर्म कर देंगे। कंफर्म करने के बाद फ्रेंड्स आपको आपकी जो कार्ड की डिटेल्स हैं वो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर फिल करनी होगी। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी कार्ड की डिटेल्स हैं वो आप यहाँ फिल करेंगे और उसके बाद यहाँ से पेमेंट अपना कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जब आपका पेमेंट कंफर्म हो जाता है, पेमेंट कंफर्म होने के बाद फ्रेंड्स आपको देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड टू डाउनलोड का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको देखिए जो ऑप्शन है प्रिंट का या प्रिंटर का आपको मिल जाता है। प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन आपका यहाँ कंप्लीट हो गया है, तो आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं और अपने फाइनल प्रिंट आउट को निकाल कर सेव करके अपने पास रख सकते हैं फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस वीडियो हमने बात की Uttar Pradesh subordinate service selection commission का पीईटी 2022 का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हमने इस वीडियो में बात की। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो friends like subscribe and share जरूर कीजिए।